दोस्तों, घर बनाने से पहले या घर के अंदर कोई भी एलिमेंट को डिज़ाइन करने से पहले आपको उस डिज़ाइन में लगाए गए प्रोडक्ट के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी होता है। उसी तरह से आप जो भी चीज़ें इंटरनेट पे या अपने कहीं भी फीड पे ऐसी चीज़ें देखते हैं जो आपको अट्रैक्ट करती हैं इंटीरियर से रिलेटेड और आपकी चाहत होती है कि क्यों नहीं ये चीज़ आपके घर पे हो, और आपको उस कंडीशंस में ये एग्जैक्टली नहीं पता होता कि इसमें कितनी कॉस्टिंग आई गई और ये किस तरह से बनता है, और कभी-कभी हमें ये लगने लगता है कि ये बहुत महंगी चीज़ है, इसे हम शायद नहीं अफोर्ड कर सकते। तो आज इसी तरह की मैं एक प्रोडक्ट की बात करने वाला हूँ जो बहुत अफोर्डेबल है और आपने खास करके उसका नाम सुना होगा। प्रोडक्ट का नाम है GYPSUM BOARD. आज हम इस वीडियो में जानेंगे GYPSUM BOARD कैसे बनता है और किस मटेरियल से बनाया जाता है और या इसके कहाँ-कहाँ यूजेस होते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुंदर और आप देख रहे हैं वॉल्स एंड Window. मोस्टली हम ये देखते हैं कि GYPSUM BOARD के यूज़ हमने सीलिंग्स में देखे हैं, सीलिंग बनाने में ही आपने GYPSUM BOARD का नाम अक्सर सुना होगा। आज मैं आपको इसके अलावा और भी सारी चीज़ें बताऊंगा जो GYPSUM BOARD से बनाई जाती हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि GYPSUM होता क्या है। देखिए, GYPSUM एक कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट है, कहीं पे इसे नरम सल्फेट के नाम से भी जाना जाता है। सीधी सीधी भाषा में बताऊं तो GYPSUM एक खनिज पदार्थ है, इसे ज़मीन से खुदाई करके निकाला जाता है। जिस तरह की कोयले की खानें होती हैं उस तरह से GYPSUM की खान होती है, वहाँ से इसको निकाला जाता है। ये मिट्टी के फॉर्म में और पथरीले फॉर्म में होता है और इसे निकाल के मैन्युफैक्चरिंग हब में ले जाके वहाँ पे इसे 140 से 180 डिग्री के टेम्परेचर पे हीट किया जाता है और इसमें से जो लिक्विड निकलता है उस लिक्विड से बनता है पीओपी और जो दूसरा रॉ मटेरियल बचता है उसे हम कहते हैं GYPSUM. तो दोस्तों, GYPSUM BOARD का बेसिकली यूज कई चीज़ों में होता है। कोर GYPSUM ही होता है, उसी से पीओपी निकलती है, उसी से वाइट सीमेंट निकलता है, उसी से ये सारी चीज़ें निकलती हैं। इस चैनल्स पे इंटीरियर के सारे उन प्रोडक्ट्स की जानकारी आप लोगों तक शेयर करते हैं जो आपने कभी इंटरनेट पे देखी हैं या जिनके बारे में आपको जानने की ज़्यादा क्यूरियोसिटी होती है। देखिए दोस्तों, GYPSUM को जैसा मैंने आपको बताया कि सीलिंग्स के अलावा और कई जगहों पे यूज किया जा सकता है। GYPSUM को आप अपनी किसी भी वॉल पे डेप्थ देने के लिए यूज कर सकते हैं। GYPSUM BOARD से आप चार-चार इंच के क्लाइडिंग अपने वॉल पे करा सकते हैं जिसको आप पेंट कर सकते हैं। GYPSUM बहुत फिनिश प्रोडक्ट होता है और वजन में काफ़ी हल्का होता है। इसके बोर्ड साइज आठ बाई चार के और अन्य कई प्रकार के साइज आते हैं इसमें इसी प्रकार के, और इसको लगाना बहुत आसान होता है। खास करके इसे सीलिंग पे ही अभी तक यूज़ किया जाता है। बट मैं जो आपको यहाँ पे एक दूसरी चीज़ आज बताने वाला हूँ वो है पार्टीशन। हम लोगों ने अभी तक ग्लास पार्टीशंस देखे हैं, एल्युमिनियम पार्टीशंस देखे हैं और भी कई प्रकार के वुड पार्टीशंस देखे हैं, बट जो GYPSUM जो पार्टीशंस होता है वो कैसे बनाया जाता है मैं इस वीडियो में आपको वो बताने की कोशिश करूंगा। देखिए, GYPSUM पार्टीशंस बनाने के लिए सबसे पहले आपको मेटल्स के रॉड लगाने होते हैं हॉरिजेंटली और वर्टिकली। जो GYPSUM BOARD जो सीलिंग्स में लगाए जाते हैं उसी तरह के रॉड्स होते हैं, बट वो थोड़े से हैवी होते हैं।
उनको हॉरिजेंटली वर्टिकली लगाया जाता है और उसके बाद ये बड़े बड़े बोर्ड्स उसमें फिट कर दिए जाते हैं। फिट करने के बाद इसके जो जॉइंट्स होते हैं उसमें एक टेप लगा दिया जाता है जो पीओपी से ही रिलेटेड होता है, उसके ऊपर से पुट्टी भर दी जाती है उसमें और उसके बाद आपकी वॉल पूरी तरह से फिनिश होती है। आप उसे किसी भी तरह से पेंट कर सकते हैं। अगर आप पुराने घर में दो कमरों के बीच में अगर पार्टीशन कराना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वो पार्टीशन ऐसा भी ना लगे कि घर पुराना है और पार्टीशन आपने नया बनाया है, तो उस कंडीशन में आप वहाँ पर GYPSUM का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जिप्सम्स में बाकी जो दीवारों का पेंट है वो सेम पेंट उसमें उतारना बहुत आसान हो जाता है, जो कि बाकी जितने भी अन्य पार्टीशंस वाले प्रोडक्ट्स हैं उनमें ये सारी फैसिलिटी नहीं मिलती है आपको, जिसकी वजह से GYPSUM को ज़्यादा पॉइंट्स मिलते हैं पार्टीशंस में भी। और पार्टीशंस का खर्चा बाकी जितने भी पार्टीशंस के ऑप्शंस हैं उनसे काफ़ी कम होता है। इसकी अगर मैं बजट की बात करूं तो ये एक सौ चालीस रुपये से लेके एक सौ अस्सी रुपये स्क्वायर फीट में आपका बन के तैयार हो जाता है, बहुत कम समय में बन जाता है। और अगर आप ऑफिस वगैरह या कॉमर्शियल प्लेस भी बना रहे हैं तो इंडोर आप इसे बहुत आसानी से यूज़ कर सकते हैं। बस इसमें एक ख़ास बात का ये ध्यान रखना होता है कि ये पानी वाले क्षेत्र में यूज़ नहीं किया जा सकता है किसी भी तरह से, तो जहाँ पे सीपेज या इस तरह की प्रॉब्लम हो वहाँ पे इसे यूज़ करने से बचें। बाकी आप इसे दीवार के किसी भी जगह पे किसी भी तरह का एलिमेंट बनाने में यूज़ कर सकते हैं जहाँ पे आपको ज़्यादा वजन न रखना हो। शोकेस के तौर पे आप कई तरह की चीज़ें बनाने की कोशिश कर सकते हैं। बाकी देखिए GYPSum बोर्ड के पार्टीशन करने के क्या फ़ायदे हैं वो मैं आपको बता दूं। ये हमने पर्सनली कहीं अपने प्रोजेक्ट पे यूज किया है और ये बहुत सक्सेसफुल रहा है। इसकी अगर हम लाइफ की बात करें तो इसकी लाइफ 15 से 20 साल तक हो सकती है अगर आप केयर करते हैं तो। GYPSUM से जो वॉल बनाई जाती है वो नॉर्मल वॉल की अपेक्षा ज़्यादा फिनिश्ड होती हैं, तो वो आपको ज़्यादा फिनिश्ड एक फील कराती है, जिनकी सरफेस एकदम प्लेन होती है। आप उसमें किसी भी तरह का वॉलपेपर लगा सकते हैं, वॉल स्टिकर्स लगा सकते हैं, या आप सिंपली उसे किसी भी पेंट से कलर कर सकते हैं। और उसमें आप बड़ी सी Window लगा सकते हैं, किसी भी साइज़ का ग्लास लगा सकते हैं और 20 से 25 किलो तक का डोर आप उसमें लगा सकते हैं। GYPSum बोर्ड के पार्टीशन की खास बात यह है कि ये साउंड प्रूफ होते हैं और अगर आपको फुल्ली साउंड प्रूफ रूम बनाना है तो उस कंडीशन जब इसका आप जाल बनाते हैं मेटल के फ्रेम का तो उसके बीच में थर्माकोल डाल दिए जाते हैं, जिसकी वजह से ये फुल्ली साउंड प्रूफ हो जाता है। अगर आप वो नहीं भी डालते हैं उस कंडीशन में भी ये काफ़ी हद तक साउंड प्रूफ ही होता है। अब बात करते हैं GYPSUM से और क्या-क्या प्रोडक्ट्स बनते हैं। GYPSUM से बहुत सारे अन्य प्रोडक्ट्स बनते हैं जो पीओपी के फॉर्म में बनाए जाते हैं, जैसे कि आपने मूर्तियां देखी होंगी वाइट कलर की सड़क किनारे बिकती हैं, वो सारी GYPSUM से बनाई जाती हैं। और इसका हॉस्पिटल में बहुत यूज़ होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस इसी से GYPSUM से ही निकलता है। और भी कई तरीके से GYPSUM चीज़ों को बनाने में हमारी हेल्प करता है। तो ये थी GYPSUM से रिलेटेड आज की ये इन्फॉर्मेशंस। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, लोगों तक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।